वेल्कम बैक टु दे समाजिक दुरू चैनल आज हम करने जा रहे हैं क्लास सेवेंथ के इंग्लिश का सैंपल पेपर जो की आपके नवंबर तु दिसंबर बायो मंतली टेस्ट के पॉइंट व्यू से बहुत ही ज़दा इंपोर्टेंट है तो वीडियो को बिलकुल भी प्रदेश को पड़कि आपको जो मसी क्यों बेस्ट जो है वो दिये गए है उसके आपने आंसर जो है वो फाइंड आउट करने हैं पहला क्वेश्चन है विच अप फॉलोईंग सिटीज इस अपिटल उफ उत्तर प्रदेश तो पहले ही लाइन जो है वो इसका अंसर हो जा Solutions के लिए जाना जाता है एक भुनकरों के लिए जाना जाता है नेक्समें से आए निक्जैम्पल और वीविंग इसमें से कौं से क्यों आश कॉंदिते तो यह skill नहीं है ठीक है next है which of these is not a main crop of उत्तरप्रदेश इसमें से कौन सा crop जो है वो उत्तरप्रदेश का crop नहीं है तो rice, wheat और sugar तो होता है मेरे ख्याल से maize जो है वो नहीं है यहाँ पर check कर लेते rice, wheat, sugar, cane है maize नहीं है ठीक है तो maize जो है आपने यहाँ पर जो है वो answer करने है दो-दो number के यह question है पहला question आपसे the pressure hunt से पूछा गया है, where did Sagar go first, Sagar पहले कहा गया था and whom did he meet there और वहाँ पर वो किस से मिला तो answer है Sagar went to a forest, सबसे पहले वो जंगल गया, he met a lion there, वहाँ पर वो एक share से मिला, next है the boy had no friends because he always used a bad language in a fit of anger, तो जब भी लड़के को गुस्सा आता था तो वो हमेशा अपशब्द का इस्तमाल जो है वो करता था जिस वज़े से उसका कोई भी दोस्त नहीं था, ठीक है next question जो है वो पूछा गिया है आपसे give the meaning of any two of the following words in पंजाबी और हिंदी, तो आपको जो चार words जिये गए, इसमें से किसी दो के आपने पंजाबी या हिंदी में meaning बताने है, ठीक है तो ancient का क्या मतलब होता है, प्राचीन और उसके बाद treasure का मतलब क्या होता है खजाना decrease का क्या मतलब होता है, decrease का मतलब होता है, कमी और discover का क्या मतलब है, इसका मतलब है, खोज करना, ठीक है next fourth question है, यह हमारा, ठीक है answer the following question, दो नंबर का यह question है, earthquake से लिया गया है how did the poet come to know about the earthquake, तो poet को कैसे पता चलता है, कि भुकंप जो है, वो आ गया है, जो trembling fan है, ठीक है, जो मतलब कि fan हिल रहा था, उससे पता चलता है कि earthquake जो है, वो आ गया section C, जो है, वो grammar portion है, do as directed जैसा निर्जेश दिया किया है, वैसा करें एक एक नंबर के दो question पूछे गए है, rearrange the given group of words and punctuate to make meaningful sentence, तो आपको यह, जो है, जो है, वो words दिये गए है, इसको इस तरीके से arrange करना है, कि इसका meaningful sentence जो है, वो बन जाए, ठीक है, तो इसका क्या बनेगा, राजन is my best friend next है, identify the type of sentence, किस तरीके का यह sentence है, question पूछा गया है, तो यह interrogative sentence है, ठीक है, interrogative sentence sentence, next, आपसे जो है, वो कहा गया है, कि attempt any one of the following, किसी एक को attempt करना है, या तो आप जो the sun and the wind जो स्टोरी है, ठीक है, वो लिखो, या फिर जो है, वो आप जो है, आप जो है, अपने friend को letter लिख सकते है, him to attend the wedding party of your elder brother की, वो आपके elder brother की जो wedding party है, उसको जो है, वो attend करें, ठीक है, तो यहाँ पर जो है, इसके बाद, जो है, वो question number seven, जो है, वो पूछा गया है, आपने translate करना है sentence को, या तो पंजाबी या हिंदी में, जो कि आप से इंग्रिश में पूछा गया है, और जो पंजाबी में पूछा गया है, उसे आपने English में translate करना है, एक एक number का यह sentence है, तो बच्चों, यह वीडियो हो जाते है, हमारी यहीं पर खत्म, इनके साब को कोई भी doubt है, ता आप comment section में question कीजिए, आपको reply करने की पूरी-पूरी कोशिश करूँगी, thank you very much and have a nice day, bye-bye.